Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. Friends, आज का ये जो ऑर्डर है ये एक आश्रम के लिए है। किसी बच्चे की बर्थडे था, उनका जो पेरेंट्स है वो चाहते थे ये केक जो है वो आश्रम में ही कट होगा और उनको ऑरेंज कलर की केक चाहिए। फ्लेवर ऐसा होना चाहिए जिसमें सिर्फ फ्रूट फ्लेवर ही होगा। तो मैं दो फ्लेवर उनको सजेस्ट किया था। पहले बटरस्कॉच के लिए सजेस्ट किया, वो फ्रूट में नहीं जाएगा तो उन्होंने मना किए। फिर ऑरेंज फ्लेवर सजेस्ट किया तो वो हाँ किए। तो ये ऑरेंज केक बना दिया। ये ऑरेंज केक एक ऐसा केक है जो हर किसी को पसंद आता है, लेकिन सारे Customer जानते ही नहीं कि ऑरेंज फ्लेवर का भी केक है। कभी-कभी ऑरेंज फ्लेवर का ऑर्डर आता है, वरना मैं सजेस्ट करके ये फ्लेवर देती हूँ। ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा है, रियल ऑरेंज का फ्लेवर देता है और जो भी ये फ्लेवर टेस्ट किए हैं सबने अच्छे फीडबैक भी दिए हैं। फ्रेंड्स, ये केक का जो वेट है ये 750 ग्राम का ही बनेगा। तो इसके लिए मैं 300 ग्राम प्रीमिक्स लेके ये केक स्पंज बेक किया था। इसको 3 लेयर्स में कट करके अच्छे से इसको पहले सोकिंग किया। सोकिंग के लिए मैं नॉर्मल चीनी पानी में थोड़ा सा ऑरेंज क्रश को मिला के उसी में केक की जो लेयर को सोकिंग किया। फिर व्हिपिंग क्रीम देकर क्रीम के ऊपर ये ऑरेंज क्रश देके अच्छे से स्प्रेड करके तीनों लेयर को अच्छे से सेट करके फिर इसकी क्रम कोट कर लिया। फिर आधे घंटे के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए स्टोर कर लिया था। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा एक tips बताने वाली हूँ जो हर एक Home Baker के लिए, हर एक Home maker के लिए, जो हाउस वाइफ है उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। वो tips है, ये जो क्रश है ना हमारा, ये जो ऑरेंज क्रश है ये बहुत ही यूजफुल है। आप एक बार कभी ये tips को मेरे फॉलो करके देखिए। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हैं और आपके फ्रिज में कोल्ड ड्रिंक्स नहीं है और नींबू पानी के लिए भी नींबू नहीं है, तो आप चीनी पानी बना के, नॉर्मल चीनी पानी बना के उसमें आइस, थोड़ा सा आइस डाल के फिर ये ऑरेंज क्रश को 4 टेबलस्पून एक ग्लास में डाल के अच्छे से मिक्स करके आप टेस्ट करिए और आपका जो गेस्ट है उनको दीजिएगा, देखिएगा उसके बाद उनका कितना अच्छा फीडबैक मिलेगा आपको, बहुत ही टेस्टी है। तो मैं जैसे बताई हूँ बिल्कुल वैसे आप एक बार ट्राई करके मुझे कमेंट्स करके बताना कैसा लगा मेरी ये Tips. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर फ्रिज में से निकाल के केक को अच्छे से फाइनल फिनिशिंग कर लिया है। ये केक को अब मैं फाइनल फिनिशिंग करने के बाद ऐसे कम्बिंग कर लिया है। बाहर का कलर मुझे ऑरेंज ही करना था, तो यहाँ पे मैं neutral gel लेके ऑरेंज कलर ऐड किया और मैं इसको साइड साइड में अच्छे से ड्रिपिंग दे दी और केक के ऊपर भी यही सेम neutral gel को स्प्रेड कर दिया। इसको अच्छे से स्प्रेड करने के बाद ये जो neutral gel ऑरेंज कलर का neutral gel के ऊपर फिर से ब्लैक कलर का neutral gel बना के छोटे छोटे ड्रॉप दे दी। फिर एक क्रीम वाला फ्लावर बना के ये जो सेंटर में, केक की सेंटर में लगा लिया। फ्लावर के साइड साइड में लीफ भी बनाया। ये केक आश्रम वालों को बहुत ही अच्छा लगा। क्लाइंट्स खुश तो हम भी खुश है। तो ऐसे ही ऑरेंज फ्लेवर का और neutral gel का बहुत सारे वीडियो मैं इस चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ। किसी ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पे जाके देख लेना। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और आज की ये डिज़ाइन अच्छी लगी है तो लाइक शेयर भी कर देना। तो अब देखिए ये केक की ये फाइनल लुक है। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.